हेलो गाइस तो गाइस कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग काफ़ी अच्छे होंगे। तो गाइस ये मेरा कमीशन आर्ट वर्क का एपिसोड फाइव है और मैं इसमें जो सेकंड आई है वो मैं ड्रॉ करने वाला हूँ और ऊपर का जो फोरहेड है वो मैं आज कंप्लीट करने वाला हूँ। तो गाइज़ आपको वीडियो को पूरा देखना है, अच्छे से आपको सीखना है। अगर कहीं भी समझ में ना आए तो आपको कमेंट सेक्शन में आपको ज़रूर पूछना है, मैं उसको अच्छे से अच्छे में आपको वो रिप्लाई मैं करके दूँगा। और कौन सा मैं टेक्निक में यूज़ करने वाला हूँ, कैसे आप एक इजी वे में और कैसे आप एक अच्छे से आप ड्रॉ कर सकेंगे वो मैं आपको बताऊँगा। किस तरह किस टेक्निक से मैं आपको बताऊँगा, तो बस सिर्फ आपको वीडियो को पूरा देखना है। और गाइज़ अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और बिल्कुल नए हैं और फर्स्ट टाइम मेरे चैनल विजिट किए है तो इस चैनल को SCRIBE कर दे। अगर आप एक आर्ट लवर है, आपको सीखना चाहते हैं कि हाँ आ, मुझे आर्ट में काफ़ी अच्छे से मुझे एक फेस बनाने आए, काफ़ी अच्छे से मुझे drawing बनाने आए, तो गाइज़ मेरे चैनल को ज़रूर SCRIBE करें। और इसी के तरह मैं अपना एक आगे से और इन फ्यूचर में काफ़ी अच्छी अच्छी मैं वीडियो लाने वाला हूँ कि खास कर जो बिगिनर है या जो इंटरमीडिएट आर्टिस्ट हैं वो काफ़ी अच्छे से वो सीख सकते हैं। तो गाइज़ आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेट्स गो।
तो गाइस अब यहाँ पे हम एक सेकंड आइज़ कंप्लीट करने वाले हैं। तो जिस तरह से मैंने पहला आँख बनाया है उसी को उसी टेक्निक का मैं यूज़ करके मैं यहाँ पे सेकंड आइज़ में बनाऊँगा। उसी टेक्निक का, उसी प्रोसेस का उतना ही टाइम देकर मैं यहाँ पे सेकंड आई में बनाऊँगा। तो कैसे मैं बनाऊँगा बस आपको वीडियो को पूरा देखना और अच्छे से समझना है, क्योंकि जब तक आप वीडियो को पूरा नहीं देखिएगा, आप बीच में कट कर दीजिएगा तो गाइज़ आप मैं आपको मैं गारंटी देता हूँ कि आप कभी नहीं सीख पाइएगा। इसलिए चाहे वो मेरा वीडियो हो चाहे वह किसी अदर आर्टिस्ट का हो, अगर अगर उसमें कुछ काम की बातें हो रही है तो आपको वीडियो को पूरा देखना है और अच्छे से आपको समझना है। अगर कहीं भी समझ में ना आए तो आपको कमेंट बॉक्स में या पर्सनली मुझे मैसेज करना है, चाहे वो इंस्टाग्राम हो गया, फेसबुक हो गया, सबका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया हूँ, वहाँ जाके आप क्वेश्चन करें, क्योंकि जब तक आप क्वेश्चन नहीं करेंगे तो आपका डाउट नहीं क्लियर होगा। इसलिए आपको क्वेश्चन पूछना ही है अगर आपको समझ में ना आए। तो मैं यहाँ पे अगर मैकेनिकल पेंसिल की मैं बात करूँ तो मैं इसमें पेंटेल का फोर वी लीड का यूज़ मैं कर रहा हूँ, जो कि काफ़ी ज़्यादा डार्क होती है और डिटेलिंग वर्क में काफ़ी ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा ये काम आती है, जो कि मैं यूज़ कर रहा हूँ। और इसके बाद मैं इसे एच रेंज की पेंसिल से, और जो कि काफ़ी ज़्यादा शार्प है, तो यहाँ पे मैं धीरे करके मैं इस पर शेडिंग करूँगा। बिल्कुल आपको रेफरेंस को मेरी तरह एकदम बिल्कुल सामने रख लेनी है और अच्छे से देख करके टाइम दे करके आपको यहाँ पे करनी है, क्योंकि टाइम देना काफ़ी इंपॉर्टेंट है, खासकर आँख में आपको अच्छे से टाइम देनी है। मैं हल्का सा वीडियो को फास्ट कर दूंगा क्योंकि ऑलरेडी मैंने पहले आँख में काफ़ी टाइम देकर मैंने वीडियो को मैंने अपलोड किया हूँ, क्योंकि इसलिए मैं सेकेंड आइज़ में वीडियो को थोड़ा सा मैं फास्ट कर देता हूँ, जिससे कि वीडियो लंबा ना बने और छोटे वीडियो में आप काफ़ी वो ज़्यादा आप सीख जाए, इसलिए मैं वीडियो को थोड़ा सा मैंने फास्ट कर दिया हूँ। तो गाइस शेडिंग करने के बाद हम यहाँ पे ब्लेंडिंग स्टम्प से काफ़ी धीरे धीरे करके हम यहाँ पे इसे ब्लेंड करेंगे, काफ़ी अच्छे से ब्लेंड करेंगे। और जहाँ पे लाइट शेडिंग रहे तो वहाँ पे आपको पेंसिल को पीछे पकड़ के, तो गाइस ये एक बात है आप यहाँ काफ़ी ध्यान से सुन जाइए कि अगर आपको अगर आपको लाइट शेडिंग करनी है तो आपको पेंसिल को आपको पीछे पकड़नी है। किसी भी तरह का लाइट शेडिंग हो या चाहे वो मिड टोन भी रहे तो वहाँ पे आपको पेंसिल को पीछे पकड़ के या बीच में पकड़ के आपको धीरे धीरे आपको शेडिंग करनी है, तब जाके वो जो शेडिंग हुआ वो काफ़ी ज़्यादा यूनिफॉर्म में होगा और काफ़ी अच्छा लगेगा। तो आपको उसमें अगर आपका शेडिंग अगर अच्छा रहेगा तो आपको उतना ब्लेंडिंग करने की ज़रूरत नहीं रहेगी, आपका आसानी से वो ब्लेंडिंग हो जाएगा। इसलिए और अगर हल्का डार्क भी करना हो तो पहले इसमें लेयर बाय लेयर यूज करेंगे। तो जी कैसे हम यहाँ पे करेंगे, बस वीडियो को आप पूरा देखिए और अच्छे से समझिए। तो सबसे पहले यहाँ पे देख रहे हैं कि मैं यहाँ पे धीरे धीरे करके आ, इस पर शेडिंग कर रहा हूँ। और जब भी अगर आपको ब्लेंडिंग करनी है तो आप ब्रश का यूज़ करें, क्योंकि ब्रश काफ़ी अच्छा एक सोर्स है एक ब्लेंडिंग करने का, क्योंकि मैं सबसे ज़्यादा ब्लेंडिंग ब्रश से ही मैं करता हूँ, जिससे कि काफ़ी ज़्यादा ये हो जाता है, काफ़ी अच्छे से ब्लेंडिंग हो जाता है। तो वीडियो को थोड़ा सा मैंने फास्ट कर दिया था, देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे सेकेंड आई जी मेरा लगभग मेरा कंप्लीट हो चुका है और कुछ कुछ इसमें और डिटेलिंग वर्क है, मैं उसमें अंतिम में उसे मैं क्लियर मैं कर दूँगा। और ऊपर का जो फोरहेड है उससे मैं किस तरह से मैं बनाऊंगा तो उसको आपको अच्छे से आपको देखने की कैसे कैसे किस टेक्निक से मैं बनाऊंगा, किस तरह से मैं बनाऊंगा। तो सबसे पहले आपको एच रेंज की पेंसिल लेनी है, तो यहाँ पे पेंसिल को पीछे पकड़ के लेयर बाय लेयर शेडिंग करेंगे, क्योंकि फोरहेड में कहीं ज़्यादा डार्क है, कहीं हल्का लाइट है, तो कहीं हल्का मिड टोन है, तो सबको देखते भर में यहाँ पे धीरे धीरे करके हम यहाँ पे इसका फर्स्ट लेयर देंगे। तो फर्स्ट लेयर आपको लाइट पेंसिल से देनी है, ना कि डार्क पेंसिल से। तो चाहे आप वो एच बी आप यूज करें या एच रेंज की पेंसिल आप यूज करें। अगर आपके पास टॉम्बो का पेंसिल है तो आप टॉम्बो का एच रेंज की पेंसिल यूज़ करें, क्योंकि उससे काफ़ी ज़्यादा लाइट शेडिंग होती है और काफ़ी अच्छे से होती है, क्योंकि टॉम्बो का पेंसिल काफ़ी बढ़िया रहता है। मुझे खासकर मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद है, क्योंकि जितना भी मैं जो ड्राइंग बनाता हूँ वो टॉम्बो पेंसिल से मैं, मैं बनाता हूँ। जो ये बिगिनर आर्टिस्ट हैं तो उनको सबसे पहले अपने स्किल्स पे ध्यान देना है, ना कि महंगे टूल्स पे आपको ध्यान देना है। तो सबसे पहले अपने स्किल्स को इम्प्रूव करिए, तब जाके आप पे कॉस्टली आइटम किने। इसलिए अगर आप अभी सीख रहे हैं, अभी आप एक लर्निंग पीरियड में हैं, तो आपको सबसे पहले अपनी स्किल्स को इम्प्रूव करना चाहिए, उसके फंडामेंटल को समझे, तब जाके आप अपने इस मटेरियल को इम्प्रूव कर सकते हैं। तो जो नए जो व्यूअर होंगे या जो नए जो आर्टिस्ट होंगे तो उनको लेयर बाय लेयर क्या होता है वो समझ में नहीं आ रहा होगा। तो गाइज़ मैं आपको क्लियर कर दूं कि लेयर बाय लेयर शेडिंग कैसे होता है और ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि बहुत सारे इसे आर्टिस्ट यूज करते हैं। तो लेयर बाय लेयर शेडिंग उसे कहते हैं कि पहले आपको लाइट पेंसिल से लेकर डार्क पेंसिल आपको यूज़ करनी है। तो सबसे पहले एच, या अगर एच नहीं है तो आप टू एच यूज़ करें, अगर टू एच नहीं है तो आप एच यूज़ करें, फिर एच बी यूज़ करें, फिर टू बी, फिर four B, six B, eight B, ten B, जहाँ तक आपके पास रेंज की पेंसिल है डार्कनेस के मामले में आप उसको वहाँ तक यूज़ करें। तो उसी को guys layer by layer shading करते हैं। तो देख सकते हैं कि हमारा यहाँ पे ब्लेंडिंग कंप्लीट हो गया है और मैं यहाँ पे एक मैकेनिकल पेंसिल में यूज़ कर रहा हूँ जिसके अंदर एच बी की रेंज की पेंसिल है। अगर आपके पास ये ना हो आ, तो आप वुड की पेंसिल, नॉर्मल पेंसिल आप यूज़ कर सकते हैं। काफ़ी आसान है, बस सिर्फ आपको धीरे धीरे करके आपको उसे चलानी है और उसमें ऑब्ज़र्व करनी है, अपने रेफरेंस में ऑब्ज़र्व करनी है कि कहाँ पे ज़्यादा डार्क है, कहाँ पे ज़्यादा मिड टोन है, उसी के अकॉर्डिंग आपको पेंसिल आपको यूज करनी है। तो आपको अच्छे से आपको धीरे धीरे आपको जहाँ अगर आप फास्ट करते हैं तो आपको ड्राइंग में पैचेस आ जाएंगे जो कि बिल्कुल ख़राब लगेगा। तो देख सकते हैं गाइस, मैंने हल्का सा वीडियो को थोड़ा सा मैंने फास्ट मैंने कर दिया हूँ। तो देख सकते हैं कि जहाँ जहाँ पे हल्का डार्क था तो मैं वहाँ पे कंप्लीट मैंने कर दिया हूँ। और आपको भी इसी तरह से करनी है जिस तरह से मैं कर रहा हूँ। पेंसिल को पीछे पकड़ के, पेंसिल को आपको आगे नहीं पकड़नी है। अगर अगर अभी आप एक सीख रहे हैं तो पेंसिल को आपको अच्छे से धीरे पकड़ के आपको चलानी है। मैं यहाँ पे इसलिए मैं पकड़ा हुआ हूँ कि मैं आपको बता रहा हूँ कि इस तरह से आपको करनी है। मैं चाहूँ तो पेंसिल को आगे पकड़ के भी लाइट शेडिंग मैं कर सकता हूँ, लेकिन नहीं, मैं पेंसिल को आप लोग के लिए, आपको सिखाने के लिए मैं पेंसिल को मैं पीछे पकड़ा हूँ ताकि आपको अच्छे से आपको समझ में आए एग्जाम्पल के तौर पे। तो देख सकते हैं कि जहाँ जहाँ पे हर, अगर हल्का डार्क है तो मैं वहाँ पे थोड़ा सा प्रेशर दे के मैं वहाँ पे हल्का डार्क में कर देता हूँ। और जहाँ जहाँ पे आ, मोटा जो टेक्सचर है वो मैं थोड़ा देने की मैं कोशिश में कर रहा हूँ। तो जिस तरह से मैं यहाँ बना रहा हूँ उसी तरह से आपको भी वो बनानी है। तो उसके बाद फिर आपको इसे ब्लेंड करनी है। तो ब्लेंड के लिए आप मेकअप ब्रश आप यूज करें, क्योंकि मेकअप ब्रश काफ़ी बढ़िया होता है, क्योंकि उसके जो हेयर रहते हैं वो काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट रहते हैं और अच्छे से वो ब्लेंडिंग कर देते हैं। अगर आपको एक प्रोफेशनल तरह का अगर आपको एक ड्राइंग बनाना है तो आपका जो टूल्स है वो थोड़ा सा वो प्रोफेशनल होना चाहिए। ज़्यादा नहीं, बस थोड़ा सा आपका जो ब्रश है वो काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट होना चाहिए, क्योंकि अगर ब्रश वो सॉफ्ट रहेगा तो काफ़ी अच्छे से आपका ब्लेंडिंग हो जाएगा। तो देख सकते हैं कि ब्लेंडिंग कंप्लीट होने के बाद कुछ इस तरह का टेक्सचर आया। अब इसके बाद आ, इसका जो आईब्रो है, आईब्रो को हम कंप्लीट करेंगे। तो गाइस वीडियो को थोड़ा सा मैंने फास्ट कर दिया था, आ, तब जाके इस तरह का फोरहेड बना है। तो आपको भी धीरे धीरे, तो गाइस बिल्कुल आसान है, आप भी आराम से कर सकते हैं। अगर आपको कहीं भी अगर समझ में ना आए तो आप कमेंट सेक्शन में अगर आप ज़रूर पूछें। तो देख सकते हैं कि मैं यहाँ पे एक आईब्रो में बना रहा हूँ, तो यहाँ पे एच बी रेंज की पेंसिल में ले रहा हूँ और आपको इसमें पेंसिल को शार्प रखना है, क्योंकि जितना ज़्यादा आपका पेंसिल शार्प रहेगा उतना अच्छा से आपका वो ड्राइंग बनेगा। तो जैसे जैसे आईब्रो का बना हुआ है उसी तरह से मैं यहाँ पे आईब्रो का मैं हेयर में बना रहा हूँ, काफ़ी पतले पतले यहाँ पे हेयर में बना रहा हूँ। और इसका जो फिनिशिंग है, जब मेरा ये sketch कंप्लीट हो जाएगा और अंतिम में इसको जो फाइनल टच बोलते हैं, तो इसका जो कुछ कुछ और जो डिटेलिंग वर्क है वो सब मैं अंतिम में करके मैं आपको वहीं पे मैं आपको बता दूंगा, क्योंकि जब तक फेस नहीं क्लियर होगा, क्योंकि फेस के काफ़ी अच्छा बनना चाहिए तब जाके वो ड्राइंग आपका अच्छा लगेगा। के बाद हम यहाँ पे आ, इसे ब्लेंडिंग करेंगे, क्योंकि ब्लेंडिंग भी आपको आराम से करना है, धीरे धीरे आपको ब्लेंडिंग करना है। भले वीडियो थोड़ी सी फास्ट है लेकिन मैं यहाँ पे धीरे धीरे ब्लेंडिंग मैं कर रहा हूँ और आपको भी धीरे धीरे आपको ब्लेंडिंग करनी है। और इसे थोड़ा सा डार्क के लिए मैं यहाँ पे सिक्स बी रेंज की पेंसिल में यूज़ कर रहा हूँ, क्योंकि यहाँ बीच में काफ़ी ज़्यादा डार्क है, इसलिए मैं यहाँ पे धीरे धीरे लेयर बाय लेयर मैं करके इसे मैं डार्क कर रहा हूँ। और अगर गाइज कहीं पे अगर ज़्यादा डार्क रहे तो आपको वहाँ पे लेयर बाय लेयर आपको यूज़ करनी है, आपको डायरेक्ट हाई रेंज की पेंसिल आपको यूज़ नहीं करनी है, जिससे कि वो जो ब्लैकनेस है वो काफ़ी कम रहेगा। अगर आप एक लेयर बाय लेयर करते हैं तो वो जो ब्लैक रहेगा काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम और काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगेगा। इसलिए अगर आपको ब्लैक भी करनी है तो आप लेयर बाय लेयर यूज़ करें। जैसा कि कहीं कहीं आईब्रो में कहीं कहीं ब्लैक है तो मैंने पहले लाइट पेंसिल से उसे फर्स्ट लेयर दे दिया। अब जहाँ जहाँ पे ज़्यादा डार्क है तो वहाँ पे मैं सिक्स बी रेंज की पेंसिल में यूज़ कर रहा हूँ। तो देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से मेरा यहाँ पे बन पा रहा है। उस इसी तरह से आपको भी करनी है, तब जाके आपसे भी अच्छा से ड्राइंग बन जाएगा। और गाइस देख सकते हैं कि हमारा यहाँ तक कंप्लीट हो गया। अब आपको जिस तरह से मैं ब्लेंडिंग कर रहा हूँ उसी तरह से आपको ब्लेंडिंग भी करना है। और गाइस तो देख सकते हैं कि ये यहाँ तक मेरा कंप्लीट हो चुका है और इस वीडियो में मैं यहीं तक मैं रहने में देता हूँ, क्योंकि ज़्यादा मैं बताऊँगा तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबा पड़ जाएगा। और इसका जो हेयर है मैं वो आपको अगली वीडियो में काफ़ी अच्छे से आपको मैं समझाऊंगा और आपको अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा। तो गाइस तब तक के लिए आ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे अगर आप ऐसा अगर आप वीडियो चाहते हैं तो। तब तक के लिए बाय बाय।